स्वागत है आपका ब्रेंड न्यू हाउस यूट्यूब चैनल पर और आज का जो डिजाइंग है उसका प्लान दिखा देता हूं आपको यहां पे 32 बाई 45 पीट के अंदर स्पेस रहेगा है ग्राउंड फ्लोर का प्लान है और यह रहेगा नेक्स जो है मारा फर्स फ्लोर का प्लान रहेगा इसको देख सकते हैं और आई इसका 3D में व्यू आपको दिखा देता हूं तो चलिए शुरू करते हैं 3D वाक्तुरू यह फ्रंट एलिवेशन आप देख रहे हैं यहां पर 32 बाई 45 पीट के स्पेस के अंदर इसको डुफ्लेक्स मोडन स्टाइल में बनाया फ्रंट में ब्रामदा रहेगा यहां पर एक एक चीज आपको मैं दिखाऊंगा तो उससे पहले रिक्वेस्ट करूँआ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जिरूर कर लें तो यह फ्रंट रहेगा फ्रंट में ब्रामदा है साइड म बाद मैं आपको वापिस फ्रंट पे ले चलता हूं और महां से जो हमारा मुख्य दर्वाजा रहेगा ब्रामदे के अंदर से वो दिखा देता हूं तो इस साइड में ब्रामदा है हमारा जो कि आपने शुरुआत में देखा होगा वीडियो के और इस ब्रामदे के अंदर दो दरौजे देख रहे हैं एक बड़ा दर्वाजा है, यहां पर देख सकते हैं, यह हमारा main entry door रहेगा अंदर hall के अंदर जाने के लिए, और जो side में दर्वाजा हूँ, वो हमारा separate bedroom है, उसका दर्वाजा रहेगा, तो अचलिए इससे मैं bedroom में ले चलता हूँ आपको, यहां पर यह bedroom रहेगा हमारा, size क् की detail आपको जाननी तो आप वीडियो के शुरुआत में प्लान दिया है, वहां से आप देख सकते हैं, बाकि जादा ड्रेल चाहिए, तो आप हमारे WhatsApp नंबर पे संपर कर सकते हैं, हमारा WhatsApp नंबर वीडियो के description में मैं डाल दूँगा, वहां से आप देख सकते हैं, तो यहां स दर्वाजा आप देख रही हैं, यहां से एक बार पूरा रोटेट करके देख लें, और यह हमारे पिछे के साइड कीचन है, और एक जो हमारा यहां पे पूजा रूम रहेगा, और यह कीचन रहेगी, इस जाएंग का कीचन बना सकते हैं, कीचन के बैक साइड में आपका व लुए इसकी बार आपको लूप सीवास एरिया इस्तिमाल कर सकते हैं यहां से, इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा हाल के अंदर से जो गार्वाजा रही है, वह अपी चलते हैं, कीचन से होती है, कीचन में एक बार नहां से देखें इसके पूरा ओपन साइज का कीचन है, और और यह जो hall है, hall के अंदर से हमारा एक bedroom रहेगा अंदर की तरफ, जो नीचे का हमारा floor है, ground floor, यहाँ पर तीन हमारे bedroom रहेगी, तो यह देखें आप इसको यह bedroom रहेगा हमारा, यह अलमारी है, और side में TV पैनल रहेगा, front में hall के अंदर खीड़की रहेगी, और आईएम आपको जो हमारा bedroom, इसके बगल में toilet bathroom है, वो किस style या design के बनाए है, वो भी दिखा देता हूँ आपको, तो यहां से स्पेस है, सामने देख रहे हैं, यह जो दुरुआज़ा है, यह हमारा bathroom का दुरुआज़ा है, separate है दोनों toilet bathroom, बड़े size का यह bathroom रहेगा, आप देखिए इस design को independently बना सकते हैं, open space में बना सकते हैं, तो यह पिछे हमारा toilet रहेगा यहांगी, अगर यह area आपका चारों तरफ से खुला है, तो इसमें ventilation के लिए खिर्कियां लगा सकते हैं, चारों तरफ जहां भी लगाना चाहें, अगर आप इसको एक small farmhouse की रूप में भी आप बना सकते हैं, तो वापीछ चलते हैं, यह hall के अंदर से, और जो उपर का portion है, हमारा first floor का, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, इस सीधियां रहेंगी हमारी style की, और सीधियों के नीचे आप lounge area बना सकते हैं, कापी modern, जो design है, modern style का structure इसमें दिखाया गया है, आप भी 32 x 45 feet के space के अंदर, छोटे space के अंदर, कहीं पे भी चाहें आपका area आप खेत में बनाना चाहते हैं, एक small farm house बनाना चाहते हैं, यह गाउं में भी इतना space आपके पास, तो उसमें आप बना पाएंगे, तो यहां से देखिए मैं उपर का जो lounge area यहां पर आते हैं, फस्स फ्लोर पे, तो यह lounge area रहेगा उपर का, देख सकते हैं, इसको मैं थोड़ा उपर से करके दिखाता हूँ आपको, उसके बाद सामने एक bedroom रहेगा, जो नीचे का bedroom था, बिलकुल उसके उपर का same size में bedroom हमने बनाया है, यहां पर, इसको देख लिए आप, यह bedroom रहेगा, रोटेट करके दिखा देता हूँ, पूरा का पूरा आपको, इस तरीके का मोड़ी दर्चत बनावा सकते हैं, जिसमें आप फरनीचर भी आपका सामूल हो जाएगा, उसके बाद बाहर बालकनी की तरफ चते हैं, जो फ्रंट बालकनी है, यहां पर दिखा देता हूँ है, आपको फ्रंट बालकनी स्टाइप की बनवा सकते हैं, जहां पर ग्लास और जो स्टील का आप आजकल का परचलन है, उसके हिसाप से इसको डिजाइन करवा सकते हैं, और यह जो हमारा बैडरूम है, उपर का इसके बगल में अगर आप देखेंगे, यहां पर मैं अंदर ले चलता हूँ, तोईलेट बातरूम है, कंबाइन है, जो नीचे सा दोनों सेपरेट के लेकिन यहां पर कंबाइन ह है, उपर के पोर्शन में, फ्रेंट से इसका डोर रहेगा, और शाइड में देखेंगे हैं, तो ओपन यहां पर आपको देखिए, ब्रामडा टाइप यह पोर्ट जैसे आपको शेप में मिल जाएगा, देखिए, जो मोर्ण स्टाइल में इसको बनवा सकते हैं, बाकी हैं, तो यह हमारा डिजाइन है, और दोस्तो आशा करूँगा, आपको डिजाइन हमारा पसंद आया होगा, और शाथ ही रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा आपसे, कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और वीडियो को सेर करें, अगर आपको अच्छ सब्सक्राइब ग्सक्राइब